गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम है DrAbdulRMO और स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए फ्रेश वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको Nipple Discharge के बारे में बताऊंगा। नॉर्मल और एबनॉर्मल Nipple Discharge क्या होता है, इसके कॉज, symptoms और treatment के बारे में बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Nipple Discharge क्या होता है, Nipple Discharge किसे कहते हैं, हम किस अवस्था को हम Nipple Discharge कहते हैं। Nipple discharge is any fluid और other liquid that comes out of your nipple. Nipple discharge जो है वो कोई भी फ्लूइड या कोई भी लिक्विड हो सकता है जो आपकी निप्पल से, ब्रेस्ट से सिक्रीट हो रहे होते हैं। You might have to squeeze the nipple to get the fluid to come out और it could seep out on its own. कभी-कभी होता है कि आपको अपने निप्पल को स्क्वीज करना पड़ता है फ्लूइड को बाहर निकालने के लिए, और कभी-कभी होता है कि यह जो है खुद से सिक्रीट होते रहता है, खुद से बाहर आते रहता है निप्पल के थ्रू। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि नॉर्मल Nipple Discharge किसे कहते हैं। हम नॉर्मल Nipple Discharge जो होता है, nipple discharge is common during reproductive years. Reproductive years में Nipple Discharge जो होता है एक कॉमन सी बात है, even if you are not pregnant और ब्रेस्ट फीडिंग। जबकि आप प्रेग्नेंट नहीं भी हैं या ब्रेस्ट फीडिंग नहीं भी करा रहे हैं तो Nipple Discharge जो है रिप्रोडक्टिव एज में एक कॉमन सी बात है। और discharge is usually not serious, जो डिस्चार्ज जो होता है यूजुअली सीरियस नहीं होता है। Still it can be a sign of breast cancer, लेकिन कभी-कभी यह आपके ब्रेस्ट में कैंसर होने का साइन हो सकता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं एबनॉर्मल Nipple Discharge के बारे में। एबनॉर्मल Nipple Discharge किसे कहते हैं? A nipple discharge when spontaneous, persistent and unrelated to lactation is considered abnormal. जब आपके निप्पल से स्पॉन्टेनियस और परसिस्टेंटली लगातार आपके निप्पल से डिस्चार्ज हो रहा हो और अनरिलेटेड टू लैक्टेशन, और आपके यह जो डिस्चार्ज है लैक्टेशन से इसका कोई संबंध नहीं है, तब इसे हम एबनॉर्मल कंसिडर करते हैं। Any significant nipple discharge must be thoroughly evaluated with the following information. और जो एबनॉर्मल Nipple Discharge जो होता है उसमें जो नीचे दिए हुए हैं वो पॉइंट होने ज़रूरी है। पहला जो पॉइंट है वो है नेचर ऑफ डिस्चार्ज। आपके डिस्चार्ज का जो निप्पल से डिस्चार्ज हो रहा हो उसका नेचर कैसा है, मिल्की है, सेरस है या ब्लडी है। और दूसरा पॉइंट है यूनिलैटरल और बाइलैटरल, क्या जो डिस्चार्ज हो रहा है वो दोनों ब्रेस्ट से हो रहे हैं या कोई एक ब्रेस्ट से डिस्चार्ज हो रहा है। फ्रॉम ए सिंगल डक्ट और मल्टीपल डक्ट्स, आपके ब्रेस्ट से जो निप्पल में डक्ट्स होते हैं वो सिंगल डक्ट से हो रहा है या मल्टीपल डक्ट से आपका डिस्चार्ज हो रहा है। Association of any mass in the breast, अगर आपके ब्रेस्ट में किसी प्रकार का कोई मास या गांठ बन गया है तब भी आपके निपल से डिस्चार्ज हो सकता है। History of any drug intake, अगर किसी प्रकार का ड्रग्स का इस्तेमाल, दवाई का इस्तेमाल आप कर रहे हैं तब भी आपको एबनॉर्मल Nipple Discharge हो सकता है। यह जो दवा होता है फेनोथाइजाइंस हो सकता है और ओरल कंट्रासेप्टिव्स हो सकता है। प्री मेनोपॉजल और पोस्ट मेनोपॉजल, प्री मेनोपॉजल हो सकता है एबनॉर्मल डिस्चार्ज या पोस्ट मेनोपॉजल हो सकता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कॉज ऑफ Nipple Discharge की। Nipple Discharge होने के क्या-क्या कारण होते हैं। Nipple discharge में भी ड्यू टू बेनाइन कंडीशन और due to breast cancer. Nipple discharge जो होता है वो बेनाइन कंडीशन की वजह से है और कभी-कभी जो होता है यह ब्रेस्ट कैंसर से होता है। लगभग बीस परसेंट जो Nipple Discharge होता है वो ब्रेस्ट कैंसर की वजह से होता है। पहला जो ऑप्शन दिया पहला जो इसका कारण है वो है बर्थ कंट्रोल पिल्स। अगर किसी प्रकार का आपने बर्थ कंट्रोल पिल्स का इस्तेमाल किया है इसके वजह से भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। दूसरा कारण है ब्रेस्ट इन्फेक्शन और एब्सेस। अगर आपके ब्रेस्ट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है या एब्सेस है तब भी आपको ब्रेस्ट Nipple Discharge हो सकता है। डक्ट पैपिलोमा, डक्ट में अगर आपके ब्रेस्ट में पैपिलोमा का निर्माण हो गया है तब भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। अब डक्ट पैपिलोमा किसे कहते हैं? डक्ट पैपिलोमा जो होता है वार्ट लाइक ग्रोथ होता है आपके मिल्क डक्ट में। अगर आपके मिल्क डक्ट में वार्ट लाइक ग्रोथ हो गया है तो इसे हम डक्ट पैपिलोमा कहते हैं। Drugs that increase level of the milk producing hormone prolactin. वैसे ड्रग्स का अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं जो हार्मोन प्रोलैक्टिन हार्मोन का प्रोडक्शन जो होता है उसको इंक्रीज करता है तो ऐसी अवस्था में भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। या आप एंटी डिप्रेसेंट या ट्रांक्विलाइजर मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। Excess stimulation of the breast और निपल, अगर आपके ब्रेस्ट या निपल का एक्सेस स्टिमुलेशन हो रहा है तब भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। अगला जो कारण है उसे हम फाइब्रोसिस्टिक ब्रेस्ट कहते हैं। अगर आपके ब्रेस्ट में फाइब्रोसिस्ट हो गया है तब, तब भी आपको एबनॉर्मल Nipple Discharge हो सकता है। Hormonal changes during your period और मेनोपॉज, अगर आपके पीरियड के दौरान हार्मोनल चेंजेज हो रहे हैं और मेनोपॉज के दौरान हार्मोनल चेंजेज हो रहे हैं, ऐसी अवस्था में भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। इंजरी टू the breast, अगर किसी प्रकार का आपके ब्रेस्ट में इंजरी हुआ है तब भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। Mammary duct ectasia, mammary duct ectasia के वजह से भी आपको Nipple Discharge हो सकता है। अब इक्टेसिया किसे कहते हैं? ये जो होता है इक्टेसिया, जो अब आपके मिल्क डक्ट ब्लॉक्ड हो जाते हैं उसे हम लोग मैमरी डक्ट इक्टेसिया कहते हैं। प्रोलैक्टिनोमा, या अगर आपके ब्रेस्ट में प्रोलैक्टिनोमा हो गया हो तब भी आपके निपल से डिस्चार्ज हो सकता है। प्रोलैक्टिनोमा किसे कहते हैं? ये non cancerous tumour of the pituitary gland. Pituitary gland का एक नॉन कैंसरस ट्यूमर है जिसे हम प्रोलैक्टिनोमा के नाम से जानते हैं। अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड, अगर थायराइड ग्लैंड आपका ढंग से काम नहीं कर रहा है इस अवस्था में भी आपके निप्पल से डिस्चार्ज हो सकते हैं। अगला कारण है ब्रेस्ट कैंसर। ब्रेस्ट कैंसर की वजह से भी आपके निप्पल से डिस्चार्ज हो सकते हैं। तो चलिए अब हम जान लेते हैं associated symptoms of nipple discharge. Nipple discharge के समय आपको कौन-कौन से एसोसिएटेड सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। ब्रेस्ट पेन और टेंडरनेस, आपके ब्रेस्ट में पेन हो सकता है या टेंडरनेस रह सकता है। ब्रेस्ट पेन और टेंडरनेस, लंप और स्वेलिंग इन द ब्रेस्ट और अराउंड द निप्पल, आपके ब्रेस्ट में लंप या स्वेलिंग हो सकता है या आपके निप्पल के चारों ओर स्वेलिंग हो सकता है। Nipple changes like turning inward, dimpling, changing colour, itching और स्केलिंग। अगर आपका निप्पल में कोई चेंजेज आ रहा हो, जैसे वो चेंजेज है अगर आपका निप्पल आपके ब्रेस्ट के अंदर की ओर टर्न हो रहे हैं या डिम्पलिंग हो रहा है, आपके निप्पल्स का कलर चेंज हो रहा है, इचिंग हो रहा है और स्केलिंग हो रहा है, ये जो सिम्टम्स है आपके Nipple Discharge के समय आपको ब्रेस्ट में देखने को मिलेंगे। Skin changes such as रस और रैश और लेजन्स रेडनेस। अगर आपको Nipple Discharge हो रहा हो तो ऐसी अवस्था में आपके जो निप्पल के चारों ओर का एरिया होता है, एरियोला होता है, उसमें रैश हो सकता है, लेजन्स हो सकता है और रेडनेस भी हो सकती है। Breast size changes such as one breast that's larger और smaller than the other. Nipple discharge के दौरान आपका एक ब्रेस्ट जो है लार्ज हो सकता है और दूसरे ब्रेस्ट के मुकाबले आपका एक ब्रेस्ट बड़ा हो सकता है। फीवर हो सकता है Nipple Discharge के दौरान। मिस्ड पीरियड, अगर आपको Nipple Discharge हो रहा है तो ऐसी अवस्था में आप अपना पीरियड मिस्ड कर सकते हैं। नोजिया और वॉमिटिंग लग सकता है और फैटिग महसूस कर सकते हैं आप। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि इसका डायग्नोसिस, Nipple Discharge का जो डायग्नोसिस होता है वो कैसे होता है। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपसे कुछ जो है सवाल पूछते हैं। वो सवाल जो होता है when did the discharge start, discharge जो है कब से स्टार्ट हुआ है, is it in one breast और बोथ, क्या यह आपके दोनों ब्रेस्ट से हो रहा है या सिर्फ एक ब्रेस्ट से डिस्चार्ज हो रहा है। Does it come out on its own, क्या जो डिस्चार्ज है वो खुद से सिक्रीट हो रहा है, और डू और do you have to squeeze the nipple to produce is, क्या यह जो डिस्चार्ज हो रहा है खुद से सिक्रीट हो रहा है या कभी-कभी आपको स्क्वीज करना पड़ता है डिस्चार्ज को बाहर निकालने के लिए। What other symptoms do you have, nipple discharge के साथ साथ आपको क्या सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं अपने शरीर के अंदर या ब्रेस्ट के अंदर। What medication do you take, किसी प्रकार का मेडिसे-, मेडिकेशन आपके चल रहा है या पहले कोई मेडिकेशन खा सकते हैं, खाए, खाए हुए हैं। Are you pregnant और ब्रेस्ट फीडिंग, क्या आप प्रेग्नेंट हैं या breast feeding.
इसका diagnosis का जो तरीका है, जो एग्जामिनेशन पार्ट होता है, उसमें पहला आता है biopsy. The doctor removes a small sample of tissue from your breast to check it for cancer. आपके ब्रेस्ट से थोड़ा सा सैंपल कलेक्ट किया जाता है टिश्यू का कैंसर चेक करने के लिए, जिसे हम बायोप्सी के नाम से जानते हैं। मैमोग्राम, हम लोग ब्रेस्ट का मैमोग्राम कर, कराते हैं और मैमोग्राम जो होता है, this test takes x-ray picture of your breast to help the doctor look for cancer. आपके ब्रेस्ट का एक्स, एक्सरे पिक्चर लिया जाता है मैमोग्राम में कैंसर को रूल आउट करने के लिए, जिसे हम मैमोग्राम कहते हैं। अगला जो होता है diagnosis का तरीका वो है ductogram. This test uses mammography and and injected contrast material to display an image of the milk duct, milk duct inside your breast. Ductogram जो होता है मैमोग्राफी होता है और साथ में जो होता है इसमें कॉन्ट्रास्ट मटेरियल जो होता है आपके मिल्क डक्ट में इंजेक्ट किया जाता है आपके मिल्क डक्ट को देखने के लिए, देखने के लिए। और अगला जो तरीका होता है ultrasound. This test uses sound waves to create images of the inside of your breast. अगला जो तरीका होता है वो है अल्ट्रासाउंड। हम Nipple Discharge के लिए कभी-कभी अल्ट्रासाउंड भी कराते हैं, जिससे हमारा diagnosis कंफर्म होता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि कब आपको जब Nipple Discharge हो रहा है तब कब जो है Nipple Discharge जो है आपके लिए सीरियस साबित हो सकता है या कब आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। You have a lump in your breast, अगर आपको अपने ब्रेस्ट में लंप का एहसास हो रहा है तब आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। You have nipple और skin changes such as crusting और कलर चेंजेस, अगर आपके निप्पल में चेंजेज हो रहे हैं या ब्रेस्ट के स्किन में चेंजेज हो रहे हैं, ऐसी अवस्था में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। You have pain in your breast और other symptoms of breast cancer, अगर आपके ब्रेस्ट में पेन रह रहा है या ब्रेस्ट कैंसर के अदर सिम्टम्स पाए जा रहे हैं तब ऐसी अवस्था में आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। The discharge is bloody, अगर आपके जो निप्पल से डिस्चार्ज हो रहा है वो ब्लडी डिस्चार्ज है तो ऐसी अवस्था में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। Only one breast is affected, अगर आपका एक ब्रेस्ट केवल अफेक्टेड है तो तब भी आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। The discharge does not stop, जो डिस्चार्ज जो हो रहा है आपके ब्रेस्ट से वो नहीं रुक रहा है तो यह जो कंडीशन है सारे वो आपके लिए सीरियस साबित हो सकते हैं। ऐसी अवस्था में या ऐसी कंडीशन में आपको अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लेनी चाहिए। अगला जो है वो है हम देखेंगे कि इसका treatment क्या होता है। Discharge that due to pregnancy, breast feeding और hormonal changes may not need to be treated. जो अगर आपका जो डिस्चार्ज हो रहा है प्रेगनेंसी की वजह से हो रहा है या ब्रेस्ट फीडिंग की वजह से हो रहा है या हार्मोनल चेंजेस की वजह से हो रहा है, पीरियड के दौरान हो रहे हैं, तो ऐसी अवस्था में जो है आपका डिस्चार्ज को ट्रीट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आपके डिस्चार्ज के साथ कोई एसोसिएटेड सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे लंप है, आपके ब्रेस्ट में स्वेलिंग रह रहा है या पेन रह रहा, रह रहा है, ऐसी अवस्था में आपको जो कंडीशन के अनुसार जो होता है ट्रीटमेंट जो होता है आपका Nipple Discharge का, वो based on the condition, condition के अनुसार बेस्ड होता है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। Thank You, Jai Hind.